हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Study Exam Key में। और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं मध्य प्रदेश में जो हाई कोर्ट है उसका जो निकली हुई वैकेंसी थी AG3 और स्टेनो वाली, उसका मुख्य परीक्षा में जो है काफ़ी समय से जो है नहीं हो रही थी मुख्य परीक्षा, और उसका अभी हाल फिलहाल में पात्र पात्रों की सूची डली थी और हमने इसके वीडियो भी बनाया था, आप जाके जरूर देखिए इस वीडियो को। और इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं कि मेरिटोरियस छात्रों को मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए सुप्रीम कोर्ट में जो केस चल रहा था, ठीक है ना, वो उसमें बोल दिया गया सुप्रीम कोर्ट ने कि आप मेरिटोरियस जो के छात्र हैं उनको मुख्य परीक्षा में जरूर शामिल कीजिए। जो आरक्षित वर्ग के थे उनको या उनको उनकी जो वर्ग के हिसाब से जो ओबीसी वाले थे उनको आरक्षण नहीं मिल पाया था, और जो जनरल की कट ऑफ थी वो थोड़ी कम चली गई थी, ओबीसी की थोड़ी ज़्यादा चली गई थी, 77 और 81 का माइनर एक मेजर डिफरेंस यहाँ पर जो है 4 नंबर को देखा गया था। देखिए इसमें क्या लिखा गया है, जो पेपर की कटिंग आई हुई है इस संबंध में आर्टिकल, सुप्रीम कोर्ट ने जिला न्याय अदालत में 1255 पदों पर भर्ती को चुनौती देने के मामले में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट द्वारा दिए गए फैसले पर रोक लगा दी है। जस्टिस अजय रस्तोगी एवं जस्टिस बेला एम त्रिवेदी की खंडपीठ ने आरक्षित वर्ग के मेरिटोरियस याचिकाकर्ता छात्रों को मुख्य परीक्षा में शामिल करने के निर्देश दिए हैं। शीर्ष अदालत ने हाईकोर्ट प्रशासन को 3 हफ्ते में हलफनामा हलफनामे पर जवाब दे पेश करने के निर्देश भी दिए हैं। दरअसल हाईकोर्ट द्वारा याचिका खारिज होने के बाद उसके फैसले को चुनौती देते हुए पुष्पेंद्र कुमार पटेल ने सुप्रीम कोर्ट में विशेष अनुमति याचिका दायर की है। हाईकोर्ट ने यह कहते हुए याचिका खारिज कर दी थी कि अन्य पिछड़ा वर्ग के जो मेरिट का अनारक्षित वर्ग में माइग्रेशन प्राथमिकता नहीं बल्कि वरन बल्कि अंतिम चयन के समय होगा। सुप्रीम कोर्ट को बताया को बताया गया कि इससे पहले हाईकोर्ट ने एक अन्य खंडपीठ में अपने फैसले में कहा था कि परीक्षा के प्रत्येक चरण में प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा अनारक्षित वर्गों को सिर्फ अनारक्षित सीटों को अनारक्षित सीटों को सिर्फ प्रतिभावान छात्रों से भरा ही जाएगा, ठीक है, चाहे वो किसी भी वर्ग के हों। तर्क आने ये जो तर्क है वो दिया गया, तो तर्क दिया गया कि ओबीसी उम्मीदवार के 81 अंक आने पर भी चयन नहीं किया गया, जबकि अनारक्षित वर्ग के 77 अंक आने पर भी उनको चयन जो है कर लिया गया है। दलील दी गई कि दो अलग अलग खंडपीठों ने एक ही मामले में विरोधाभासी फैसले दिए हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट में याचिका जो है दायर की गई है। तो ये यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट में जो मामला चल रहा था इसमें 3 या 4 बार सुनवाई हो चुकी है, 10 14 और आने वाली और भी डेट में उसमें अभी सुनवाई होने वाली है। तो अभी फ़िलहाल इसमें अभी बोल दिया गया है कि आपको यहाँ पर बैठने दिया जाएगा जो मेरिटोरियस छात्र हैं जिनने भी याचिका लगाई है उन उनको, और उनको या तो इसी में बैठने दिया जाएगा या फिर इनका अलग से भी एग्ज़ाम होगा, ठीक है ना। तो जो व्यक्ति का पहले से नाम है उनका तो अभी भी नाम इनमें से हटने नहीं वाला है, तो वो बेफिक्र रहिए कि क्या उनका कहीं कट ऑफ में कोई अंतर आने वाला है क्या ऐसे फैसले पर। अभी फ़िलहाल इस वीडियो तक ये खबर आने तक तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो बीस इक्कीस का एग्ज़ाम होना है वो एज it is ही होने वाले हैं। तो अभी के लिए इतना ही। Stay tuned with this channel. Thank you. Like kindly like, share and subscribe this channel. Thank you.